गोजात में विदान सभा चुनाव में अब 10 दिन से भी कम समय रह गया है ऐसे में राज जी की दोनों मुख्य पार्टियां बीजेपी और कॉंग्रेस विकास का मुद्धा भलाकर जाती धर्म और जनेव को लेकर एक दूसरे पर निशाना साथते में जुटक गए हैं एक तरफ बीजेपी कॉंग्रेस उपादेक्ष राहूल गांधी से उनका धरम पूछ रही है तो दूसरी तरफ कॉंग्रेस पूछ रही है कि अमिट शा बताये कि क्या वो हिंदू है जैसर राहूल गांधी ने हाली में सोमनात मंदिर में पूजा अर्चना की थी इस दोरान उ के लिए ऐसा कोई नियम नहीं है मंदिर में की गई इस एंट्री को अधार बनाकर बीजेपी राहूल गांधी पर निशाना साध रही है उतर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी अदित्रनात ने कहा कि राहूल गांधी को आज गुर्जात के अंदर मंदिर याद आ रहे है हमारे देवो के अस्तितों पर ही जो पार्टी प्रशन चिन खड़ा कर रही थी आज उनका योवराज उन मंदिरों में जाता है यह देखकर हसी आती है और सवाल उठता है कि यह पाखंड इस देश में कब तक चलेगा वहीं बीजेपी शांशद मिनाक्षी लिखी ने भी र मिट्शा खुद को हिंदू बताते हैं जबकि वे एक जैन है जहां तक राहूल गांधी की बात है उनके घर में शिव की भक्ति बहुत लंबे समय से हो रही है इंद्रा गांधी रुदराक्ष पहनती थी जिसे सिर्फ शिव भक्त ही पहनते हैं